हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम निखिल है। आज हम थोड़ी जानकारी पाएंगे GST नंबर के बारे में। बहुत दिनों से हम सुन रहे हैं GST GST GST। अब ये GST नंबर क्या है, इसका मीनिंग क्या है? तो आप यहाँ सामने देख रहे हो कि यहाँ एक GST नंबर है जो लिखा गया है two two A A A A A zero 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 A one Z five. एक सैम्पल GST कोड है। अभी जैसे मैं यहाँ देख रहा हूँ, यहाँ लिखा है 22, यहाँ नीचे लिखा गया है state code. State code means जो हमारे भारत में जितने भी स्टेट्स है उनको एक एक कोड नंबर दिया गया है। सो, अब ये 22 है क्या हम देखते हैं। अभी जैसे इस लिस्ट में आप देख रहे हो कि हर राज्य को एक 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 स्टेट नंबर दिया गया है। सो जैसे एक नंबर दिया गया है जम्मू एंड कश्मीर को, दो नंबर दिया गया है हिमाचल प्रदेश को, पाँच नंबर दिया गया है उत्तरांचल को, और जैसे उस नंबर में लिखा गया था 22 को, सो ये छत्तीसगढ़ को नंबर दिया गया है। तो जो पहला डिजिट है उसका मीनिंग है राज्य। अभी आगे का जो नंबर है ये है पैन नंबर, यहाँ लिखा है परमानेंट अकाउंट नंबर। अब ये पैन नंबर किसका है? जो भी कंपनी का ओनर रहता है उसका वो पैन नंबर है। देन उसके आगे यहाँ लिखा है एक। तो अभी एक का मतलब ऐसा है, यहाँ इंग्लिश में लिखा है entity number of the same PAN holder in a state. अभी एंटिटी नंबर मीन्स समझो एक ही आदमी के दो तीन जगह शाखाएं हैं, तो एक शाखा को एक नंबर, दूसरी शाखा को दो नंबर, तीसरी शाखा को तीन नंबर, इस तरह से यहाँ काउंटिंग हो जाती है। अभी जैसे यहाँ लिखा गया है, हम इस नंबर के बारे में बात कर रहे थे, ये total registration within the states. So मैं यहाँ जाता हूँ। सो अब यहाँ देख रहे हो कि the 13 digit represents the total number of registrations an entity has within a state for the same PAN. So एक ही पैन के ऊपर कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं, एक ही बहुत शाखाओं के रजिस्ट्रेशन एक ही पैन नंबर के ऊपर होते हैं, तो उसका वो काउंट है। So it is a alpha numeric in a nature and can be one to nine और ए टू जेड। सो इस तरह से उसका फॉर्मेट रहेगा, एक तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ तक रहेंगे या ए टू जेड तक रहेगा। अभी यहाँ लिखा है if he has one entity within the states, if यहाँ वन लिखा रहेगा तो उसके स्टेट में एक ही एंटिटी है, इफ दो लिखा रहेगा उसमें स्टेट में दो एंटिटी है। This way one can hold up to thirty five business vertical. So एक आदमी maximum thirty five business vertical entities संभाल पाता है।
अभी यहाँ एक और एक उदाहरण है। अभी समझो ओनर के नौ से ज़्यादा एंटिटीज़ रहेंगे एक ही स्टेट में तो यहाँ मैंने हाईलाइट कर दिया है। Similarly if an entity has 11 registration in the same state तो अकरा रजिस्ट्रेशन एक ही स्टेट में है then it will be assign letter B in the thirty place so अभी इसका मीनिंग क्या है कि अभी एक से नौ हो गए सो जो टेन नंबर रहेगा उसको असाइन हो जाएगा ए और जो आगे का नंबर रहेगा जो इलेवन है उसको असाइन हो जाएगा बी सो उसके हिसाब से उसके कैरेक्टर वो अप्लाई हो जाएंगे up to thirty five numbers.
So वो हो गया उस नंबर के बारे में जो यहाँ लिखा गया था। अभी नेक्स्ट जो आपको यहाँ दिख रहा है जेड, ये है alphabet Z as a default. So ये जो लिखा गया है ये डिफ़ॉल्ट दिया गया है। सो यहाँ लिखा है the fourteen digit is default Z. अभी हम लास्ट डिजिट के बारे में बात करेंगे। यहाँ लिखा है पाँच, यह है चेक सम डिजिट। सो ये एरर चेकिंग के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये होगी इंफॉर्मेशन GST नंबर के बारे में। अभी आपको पता चल गया होगा कि GST नंबर क्या है, तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं उस आदमी को जिसका कनेक्शन उस GST नंबर के साथ है, या उस कंपनी को आइडेंटिफाई कर पाओगे। तो ये हो गई इंफॉर्मेशन GST नंबर के बारे में। इस तरह के और वीडियोस मैं बनाता रहूँगा। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।